जिसकी लाटी उसकी भैस वाली कहावत भारती समाज और राजनीती का हिस्सा है उत्तरभारत जैसे प्रांतों में बाहुबलियों का बोल बाला हमेशा से रहा है बाहुबलियों के बल पर सरकार बनती है और सरकार के बल पर बाहुबली लोग पलते है सबसे दुखत तो तब हो जाता है जब बाहुबलियों को जनता भी समाज का मसीह समझने लगती है और समाज का आईडल बना देती है बहुबलियों को सरकार का संरक्षर मिलता रहता है जिसके बल पर ये बहुबली अवैद तरीके से अकूद संपत्ती अरजित कर लेते हैं लेकिन जैसे ही सरकार की नजर थोड़ी टेड़ी होती है तो बाहुबलियों को भी कभी कभार उसका खामियाजा भुगतना पड़ता है या जब सत्ता परिवर्तन होता है तो बाहुबलियों को थोड़ी दिक्कत होती है भारत में योगी सरकार जब से बनी है उसके आते ही यूपी में बाहुबलियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और समाजिक तत्तों की मुश्किले बढ़ गई है यूपी के सबसे बड़ी माफिया और बाहुबली नेता अतीक एहमत पर सरकार की कारिवाही लगातार बढ़ती ही जा रही है अतीक के भांजे हमजा उसमान की करोडो की प्रॉपर्टी पर बुल्डोजर चला कर जमीदोस कर दिया गया है आरोपै की दो भीगा जमीन अतीक के अतीक के भांजे हमजा ने सरकारी संपत्ती होते हुए भी कबजा करके उस जमीन पर काफी निर्माड करा लिया था भारी पुलीस फोर्स ने इलाके को सीज़ करके प्रॉपर्टी पर बुल्डोजर चला कर जमीन को खाली कराया अब यह जमीन सरकारी कारिय में इस्तमाल जिसमें से अब तक 17 संपत्यों पर कारेवा ही की जा चुकी है अतीक के भांजे हमजा पर भी कई मामले दर्ज हैं सर ये बताएं कि आज ये कौन सी जगह हैं यहाँ पर कितनी जमीन थी और किस तरह का किस ने हवाय निर्मान किया था जिसको आज यहाँ पर जेसी भी मसीनों से पीडियों के सायोग से द्वस्त करा गया है और आगे इसको किस तरह से कब्जा लिया जा रहा है और क्या पूरी कारवाई आज यहाँ पर की गई तरह में दोरी इलाके में राजकी अस्तान की भूमी है गाटा संक्या 421 और इसमें दाखिल कास्तरकारी गुरूर्व में यह किसानों को दिया आता है जिसका इन्हों सर्तों का उलंगन किया था और यह निर्माड करा गया था ऐसा इस रहा है इस यह लीगल इंकुरूश्मेंट तोड़ा जा रहा है और सरकार अपने कब्जा में जमीन को ले रहे ह सर करीब कितने की जमीन होगी कितनी जमीन है करीब कितनी उसकी लागत होगी क्योंग ये शहर की बीट में पाउश इलाके में जब आप सरकी लेट तो अब देखना पड़ेगा है विसका कुछ नहीं होगी कपजे मिलिया जा रहे जा रहे जिसका लगातार पालन कराया जा रहा है जितनी भी अवैद संपत्या इन माफियों द्वारा अरजित की गई है गलत तरीके से उन सब को कुर्क किया जाएगा और ये संदेज दिया जाएगा कि अगर कोई भी इस तरीके से पराध करके संपत्य एकत्रित करेगा तो उसके उपर सक्ते से सक्त कारिवाही की जाएगी अतिक एमत की चिन्नित 11 कानूनी संपत्यों में बची हुई अन्य संपत्यों पर भी शिग्र ही कारिवाई करने की बात कप्तान द्वारा कही जा रही है पराध संपत्यों की कूर किया जाना था कल कुछ कारिवाई हुई थी आज क्या कारिवाई हो रही है और इसमें कब तक पूरी कारिवाई कर ली जाएगे सर्भी बाराध संपत्यों की कूर करने की माफियाओं के बिरुद जो एक सघन अभ्यान चला है अपराध मुक्ष प्रदेश बनाने के लिए और खास तोर से यहां पर माफियाओं का दमन करने की जो हमारे मुहीम है उसके क्रम में प्रापर्टियों की कूर की की जा रही है कल जो है इनकी प्रापर्टी को किया गया है सीज किया गया है आज भी प्रापर्टी की सीजर की कारवाई चल रही है तीन प्रापर्टी आज भी सीज हुई है और हो रही है आगे भी इस पर बारह प्रापर्टी चिनित की गई है जल्दी से जल्दी तुरंत इनके सीजर का प्रेयास कि आ रहा है और हम लोग जंडी हमत की, कुछ संत्र का सब्रूमस करें के लिए कि जा RY, माफयाओं के विरुद प्रापर्टियों को सीज करते हुए उनके उपर एक्षन लेते हुए एक यह मैसिज दिया जा रहा है कि इस तरह से आप अपराद करके अवैद प्रापर्टियों को बना करके गलत कारें नहीं कर सकते हैं इसी के क्रम में जो प्रापर्टी जिसका आफ लिफ कर रहे हैं उसके उपर भी जो कोल्डी स्टोरेज है उसके उपर भी कारवाई की जा रही है उसमें जो भी कुछ आलू थे उनको भी निकाल करके उसके उपर कारवाई की जा रही है अलेडियों प्रापर्टियों कूर थे